अपनी हिम्मत और ताकत के साथ मुकाबला करते हुए उन गन को नाकारा बना दिया कि गन फिर आगे बढ़ने से रुक गया। इसी क्रम में वो 8वें टैंक पर जब असॉल्ट करने के लिए जा रहे थे, दुश्मन का एक
7 टैंकों को उड़ा चुके थे, आठवें को उड़ाने जा रहे थे।
होने के बाद उड़ाने जा रहे थे, तब एक शेलिंग उनको लगा और वीर गति को प्राप्त हो गए। और यही मैं कहूँगा अपने नौजवानों को कि वो अपने अपने अपनी ताकत को डिफेंस के करीब लाएं।
नमस्कार, live cities देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ राजेश। परमवीर चक्र विजेता शहीद वीर Abdul Hamid की आज शहादत दिवस है। पूरे देश भर में शहादत दिवस मनाया जा रहा है, उनके पैतृक गांव में भी मनाया जा रहा है। हम इस वक्त मौजूद हैं जमुई में और जमुई में भी जमुई के अमरथ में शहीद Abdul Hamid का शहादत दिवस मनाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लोग जुटे हुए हैं, काफ़ी लोग हैं और गेस्ट भी आए हुए हैं। और यहाँ पर उस जंग में जो जंग हुई थी 1965 की, जिस जंग में Abdul Hamid शहीद हुए थे, उस जंग में उनके साथ निभाने वाले सेना के जवान, वायरलेस ऑफिसर जो थे, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं और उन्हें सम्मानित किया जा रहा है। यहाँ पर मौजूद है हमारे साथ सेना के पूर्व सैनिक सैयद सुल्तान अलाउद्दीन साहब। चार चार जंग लड़ी है इन्होंने। क्या हुआ था उस जंग में, कैसे शहीद वीर Abdul Hamid ने वो कारनामा दिखाया था और इन्होंने इनके क्या भूमिका रही थी, आइए जानते हैं, इन्हीं से बात करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका live cities पर।
बहुत शुक्रिया। मैं यही कहूँगा कि जिस जंग में Abdul Hamid साहब को शहादत मिली वो एक हमेशा के लिए यादगार है, क्योंकि Pakistan ने अपने पैटन टैंक के नशे में चूर होकर के हमारी सरहदों को पार कर जीटी रोड पर चढ़ने का उनका प्लान था और वहाँ से दिल्ली पहुंचकर चाय की चुस्की लगाने का इरादा था, जिसको अब्दुल हलीम ने चकनाचूर कर दिया। चकनाचूर ही नहीं कर दिया, उनके टैंक जिसके ऊपर उनको नाज था और अमेरिका को नाज था, उस पैटन टैंक का उन्होंने कब्रिस्तान बना दिया। 8वें पैटर्न टैंक में जब वो असॉल्ट करने अपने RCL gun से गए तो एक शेलिंग दुश्मन का आया जिससे वो शहीद हो गए।
कहा जाता है, बताया जा रहा है कि उस जंग में जो बटालियन लड़ रही थी, जो मोर्चे पर थी, उस बटालियन में आप भी मौजूद थे।
हम कम्युनिकेशन में थे, हम कोर ऑफ सिग्नल्स के जवान हैं, हम कम्युनिकेशन ब्रांच में थे। तो आर्मी जो है वो एक टीम वर्क होता है, एक धागे में सब पूरे होते हैं और एक जवान के पीछे 27 आदमी होता है अगर देखा जाए तो। इस तरह से हर आदमी जंग की हालत में मुंसलिक हो जाता है, साथ हो जाता है उसके।
पैटर्न टैंक, अमेरिका का ऐसा टैंक उस वक्त जो Pakistan को दिया गया था और ये कहा जाता था कि अवैध है, इसका कोई
हाँ, जो नाच दूसरा नहीं है,
काट नहीं है, उस टैंक को उड़ा देना कैसे उड़ा पाए थे?
वो अपने RCL gun से उड़ाया था। उन अपनी हिम्मत और ताकत के साथ मुकाबला करते हुए उन गन को नाकारा बना दिया कि गन फिर आगे बढ़ने से रुक गया। इसी क्रम में वो 8वें टैंक पर जब असॉल्ट करने के लिए जा रहे थे, दुश्मन का एक सेल
7 टैंकों को उड़ा चुके थे, आठवें को उड़ाने जा रहे थे।
होने के बाद उड़ाने जा रहे थे, तब एक शेलिंग उनको लगा और वीर गति को प्राप्त हो गए और अपनी शहादत मादर वतन के लिए देकर हमेशा के लिए अमर हो गए।
आपने 4 जंग लड़ी है, 60, 62, 65 और 71। 4 जंग में आपने अपना कार्यकाल पूरा किया। क्या क्या याद है जो आप बताना चाहेंगे, महत्वपूर्ण याद है जो?
अब तो याद तो यही है कि वो 65 की जंग में, या हम दिमाग मेरा थोड़ा उतना अब काम नहीं करता है, जो जंग के हुक्मनामा जब आता है तो अक्सर देखा जाता है कि ये सिविल सेलेक्टेड पर्सनालिटीज़ के द्वारा होता है, एक जनरल जंग के लिए नहीं बोलेगा, क्योंकि उसको हॉरर्स ऑफ वार मालूम है, कितना अलमिया होता है, कितना खौफनाक होता है। जब हम लोग Pakistan के चारमा गांव पहुंचे तो आप यकीन नहीं करेंगे, मच्छरदानियों में बच्चों की लाशें लिपटी हुई मिली।
यानी हॉरर्स ऑफ वार कितना ये होता है, इसलिए वो जंग जल्दी नहीं लड़ा जाता है, यानी जंग से लोग परहेज करते हैं। लेकिन जब वतन की आबरू इज्जत आन बान शान पर जब आँच आने लगे तो आदमी फिर उस वक्त नहीं सोचता है, न घर याद आता है, न बीवी याद आती है, न माँ न बाप, कोई नहीं याद आता है। बस एक ही एम होता है, ज़्यादा से ज़्यादा दुश्मन के इलाका पर कब्जा करो। और यही मैं कहूँगा अपने नौजवानों को कि वो अपने अपने अपनी ताकत को डिफेंस के करीब लाएं,
तो सुना आपने, सैयद सुल्तान साहब थे। लोग फख्र कर रहे हैं अपने इस हीरो पर जिन्होंने चार चार जंग लड़ी और उस जंग में अपने कारनामे दिखाए। 4-4 5-5 मेडल इनके आप देख सकते हैं सीने पर वो है। और ये आज भी लोग जो यहाँ के स्थानीय लोग हैं वो खुद को गौरवान्वित महसूस करते हैं इनकी उपलब्धियों को लेकर। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Live Cities. अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक पर अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो पेज को जरूर लाइक कर दें और ट्विटर पर भी हमें फॉलो करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।
अपनी हिम्मत और ताकत के साथ मुकाबला करते हुए उन गन को नाकारा बना दिया कि गन फिर आगे बढ़ने से रुक गया। इसी क्रम में वो 8वें टैंक पर जब असॉल्ट करने के लिए जा रहे थे, दुश्मन का एक सैनिक
7 टैंकों को उड़ा चुके थे, आठवें को उड़ाने।
होने के बाद।